Hello everyone, जिनको भी समझ में नहीं आता है कि puzzle all sitting arrangement कैसे करें और कहां से complete करें क्या process होता है पढ़ने को, कौन सा teacher को follow करें, कौन सा channel को follow करें और कौन सा book को follow करें, तो सब कुछ मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूं अगर आप beginner student हो, तो ये काफी ज़्यादा helpful होने वाला है और जो पहले से त्यारी करें, वो कम से कम content देख लेगी, कहां से आप लोगों को practice करने के लिए अच्छी question क्योंकि आज के time में आप लोगों को जो questions है, वो अच्छी level की question पूछे जा रहे है अगर आप old pattern के question को practice कर रहे हैं, तो वो छोड़ दीजे, क्योंकि question आप बहुत ही update हो चुका है, आपको updated question करना पड़ेगा तो वो सब कुछ मैं आपको आज वीडियो में बताने वाला हूं, बस वीडियो को last तक बने रहेगा लाज तक देखिएगा, अगर आप skip करिएगा, तो हो से कि आप लोगों को समझ में नहीं आएगा छोड़ा से वीडियो है, complicated नहीं करोंगा, easy way में बस बता दे रहा हूं और कुछ important points भी है कि आपको puzzle को attempt कैसे करना है, तो आप लोगों को चलिए हो देख लिजे सबसे पहले important भात में आप लोगों बता दे रहा हूं, अगर आपको puzzle and setting arrangement करना है तो आपके reading habit होना अच्छा है, इसलिए मैं बार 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 बोलता हूं कि editorial पढ़िए हिंदू पढ़िए, आप 10-15 minute reading में दीजे कुछ rules है, जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं और कुछ concept होते हैं, उसे आप लोगों को पढ़ना पढ़ेगा यहां पर देख लिजे कुछ chapters के नाम है, जितने types के puzzles होते हैं, यहां पर मैं लिख दिया हूं इसका आप हो सके तो screenshot ले लिजे क्योंकि यह कापी ज़्यादा important है, क्योंकि आपको हमेशा type wise पढ़ना है सबसे पहला circular है, linear है, rectangular है, square है, day, month, year, floor based puzzle, box based puzzle, cataracts based puzzle, blurred relation based puzzle, compression based puzzle, direction based puzzle इतने परकार कि आपको यह 4th number से 10 number तक आपका puzzle है और 1, 2, 3 आप लोगों का sitting arrangement है यह total 10 types के यह आपको cover करना पड़ेगा, क्योंकि pre और mains के लिए कापी ज़्यादा important है mains में तो समझे कि आप लोगों का पूरा puzzle सी रहते हैं, तो आप लोगों को अच्छा से करना पड़ेगा यहाँ पर कुछ teachers के नाम है, अगर आप high level के question करना चाहते हैं तो आप अंको श्रामर सर को follow कर सकते हैं और उनके tricks को अच्छे से समझेगा, जो भी बताते हैं, उनके concept बहुत beneficial है, तो अच्छे से समझेगा और ऐसा नहीं है कि आपको हमीशा करना, अब बस learning period में उनका video देखेगा, जैसे 10 दिन, 15 दिन हो गया, फिर ज्यादर ज्यादा कोसिस करिएगा कि आप अपनी तरीका से जितना ज्यादा हो से कि उतना practice करिए, फिर study नित्ती में भी आपको अच्छे level के questions मिल जाएंगे, और बाकी bankers वे और order 247 आप basic के लिए पढ़ सकते हैं, अगर आपका basic clear नहीं है, तो यहाँ पर आपको basic clear questions मिल जाएंगे, कापी अच्छे से मिल जाएंगे, order 247 में सौरब सर्जो पढ़ा हैं, आप लोगों को puzzle and sitting arrangement, वहाँ पर आप लोगों को सारा basic clear हो जाएगा, कुछ rules होते वह देखना बिल्कुल भी मन भूलिएगा, चलिए मैं आपको बता देता हूं कि आपको puzzle and sitting arrangement attempt कैसे करना रहता है, तो सबसे पहले जान लेजिए कि आपको जो भी दिया गया है, read the question carefully, आपको question को carefully पढ़ना अच्छे से, आप जल्दी-जल्दी के चक्कर में मत रहिएगा, क खुद practice करते-करते आएगा, आपको कुछ भी important लगे, आप तुरंद बगल में रप सीट में लिख लीजे, फिर आप कुछ पढ़ रहे हैं, फिर important लगा, कहां से मुझे solve हो जाएगा, तो उसे important यहां बगल में लिख लिए, क्योंकि बार-बार puzzle, क्योंकि बहुत means में जाना time लगेगा, अगर आप side में छोटा से way में करके link लिजेगा, तो आपके direct ध्यान वहां जाएगा, और time बचेगा, तो यह आप लोगों को आप जैसे जैसे puzzle solve करेंगे, कम से कम 100-200 solve कर लेंगे, तब यह जाके habit आपको अच्छा बनेगा, तो यह बात ध्यान रखिएग पिर neighbor assume anything in the question, खुछ से कुछ भी assume नहीं करना, चाहे जो भी हो जाए, अगर left दिया है, तो आपको left में ही follow करना, अगर right दिया है, तो आपको right में ही follow करना, खुछ से कभी भी कुछ भी assume नहीं करना, अब यह सबसे important point है, यही आप लोगों का puzzle and sitting arrangement यहीं से सुरवात होता है, कि जो भी information अगर 100% दिया गया है, तो आपको सुरवात हमेशा वहीं से करना है, be careful with certain words like not only who and but whose, यही मैं important point आप लोगों बता रहा था, कि यह आप यह बहुत सरे beginners student को नहीं पता होगा, इसलिए मैं आप लोगों बता रहा था कि कुछ rules होते हैं, कुछ concepts होते हैं, आप लोगों को पढ़ना जुरूरी है, नहीं पढ़ते हैं, इसलिए आपको दिक्कत होता अगर आप यह सब कुछ समझ लेंगे हैं, तो आपको थोड़ा easy होगा, तो यह सब समझने के लिए आप order to 47 में पढ़ सकते हैं, वहाँ पे 11 सब बहुत अच्छे से बढ़ता हैं, तो आप उनको जरूर follow कर लिजेगा, जैसे who always denote to second percent, इस तरह का कुछ concept होता है, अगर आप उनको who का मतलब नहीं पता होगा, कि denos to second percent top solve भी नहीं कर पाएंगे, और and denos to first percent, and हमेशा first percent को denote करता, तो यह था कुछ important point, तो यह चाहिए आप लोगों को समझना काफी ज़्यादा जरूरी है, काफी important है आपके लिए, बाकि आप मेरे टिलिग्राम चैनल पर जोइन कर सकत पजल एंड सिटी अरेंडमेंट से रिगारड़े, और thousand puzzles रही जो अंकुछ लामा के सर्ट वरफ प्रोवाइड किया गया, उसका भी pdf आपको मेरे टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगा, यह मेरा टेलिग्राम चैनल का नाम है, study with subhan, link आपको description भी मिल जाएगा, और किसी पर प्रकार का अपडेट्स के लिए और preparation guidance के लिए मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं, छले मिलते हैं, next video में अभी के लिए, bye